हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं एसएससी की नई वेबसाइट लॉन्च हुई है, सिलेक्शन पोस्ट का नोटिफिकेशन भी आ गया है, ठीक है। उससे रिलेटेड मैंने कुछ वीडियोस बनाई थी, अगर आपने नहीं देखी हैं तो आप देख लीजिए, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो जाएगा, काफ़ी टाइम बच जाएगा आपका पोस्ट के लिए अप्लाई करने में, ठीक है। तो इस video में सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। बाकी वन टाइम रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड काफ़ी लोग बोल रहे थे सर दिक्कतें आनी है, तो मैंने खुद एक बार आज सुबह जल्दी उठ के पाँच बजे रजिस्ट्रेशन करके देखा एसएससी की वेबसाइट पर और सारी चीज़ें स्मूथली हो गई, ठीक है, क्योंकि उस टाइम पे कोई भी सर्वर इशू नहीं था। अभी दो दिन पहले मैं कोशिश कर रहा था वन टाइम रजिस्ट्रेशन करने की, तो वहाँ पे जब मैं आधार नंबर डाल रहा था वो वेरीफाई होने में भी घंटों लग रहे थे, तो बड़ी दिक्कत आ रही थी, ठीक है। इंटरनल इंटरनेट एरर काफ़ी बच्चे रिपोर्ट कर रहे थे कि सर ये इशू आ रहा है या बहुत सारी चीज़ें, ये सर्वर इशू की वजह से प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो आप में से जो लोग फॉर्म भरना चाहें तो उन लोगों को रिकमेंडेड होगा फ्री टाइम पे जहाँ पे सर्वर खाली हो, मतलब कम से कम बच्चे फॉर्म भर रहे हो, जैसे कि रात का टाइम हो गया, ठीक है, जब साइबर कैफे वगैरह बंद हो जाते हैं, या फिर जैसे रात का 12 बजे से लेके सुबह 6-7 बजे तक का टाइम, ये अप्रोप्रिएट टाइम है कि कोई सर्वर इशू आपको नहीं देखने को मिलेगा और आप आसानी से फॉर्म को फिल कर पाएंगे, ठीक है। तो मैंने सुबह पाँच बजे उठ के ही किया, तो live photograph कैसे अपलोड करनी है वो सारी चीज़ों को ध्यान से समझा। तो इस video में मैं आपको सारी चीज़ें बता दूंगा, क्योंकि मैं तो कोई एग्जाम देने नहीं जाने वाला, लेकिन रजिस्ट्रेशन करके एक फॉर्म भर के देख लिया, पेमेंट भी करके देख ली कि कोई दिक्कत तो नहीं आ रही, तो वो सारी चीज़ें हम देख लेंगे कि कैसे कैसे करना है, ठीक है। और बाकी सिलेक्शन पोस्ट में क्योंकि 489 डिफरेंट काइंड्स ऑफ पोस्ट हैं और खुद पता कर पाना कि कौन सी पोस्ट के लिए एलिजिबल है या नहीं, वो बहुत मुश्किल काम है। उसके लिए एक पीडीएफ मैंने टेलीग्राम पे डाल दी है जिसमें सारी डिटेल्ड एलिजिबिलिटी आपको दिख जाएगी, उस हिसाब से आप देख के अप्लाई कर पाएंगे पर्टिकुलर पोस्ट के लिए। तो थोड़ा सा ध्यान से देख लेना और एक बार डबल वेरीफाई उस पीडीएफ से, जो भी पोस्ट आपको लगे कि आप एलिजिबल हो उसे डबल वेरीफाई करके ही आप फॉर्म को फिल करें, ठीक। क्योंकि अगर माइन्यूट सा एरर हमारे एंड पे हुआ या कुछ और हुआ तो आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। हमेशा हर चीज़ को आपको डबल वेरीफाई करना चाहिए। एसएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट थी, जो नोटिफिकेशन आया था सिलेक्शन पोस्ट का, उसमें सिर्फ लिमिटेड डिटेल्स दे रखे थे कि डिपार्टमेंट क्या है, कौन से लेवल का एग्जामिनेशन, लेकिन हर पोस्ट में किसी में एक्सपीरियंस मांगा हो जाता होता है, किसी के अंदर एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट से क्वालिफाई होना जरूरी होता है, ठीक है, किसी में स्किल टेस्ट भी होता है, तो उसके बारे में इन्फॉर्मेशन यहाँ पे नहीं होती, इसलिए वो अलग से पीडीएफ हमने आप लोगों के लिए क्रिएट कर दी थी। टोटल वैकेंसीज हमारे पास 2049 सिलेक्शन पोस्ट की है। ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी और जो दो video जो मैंने पहले डाली थी सिलेक्शन पोस्ट की वो देख लेना, जिससे कि कोई भी दिक्कत आपको प्रोसेस को समझने में ना हो, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल पे आपको प्रीवियस ईयर के सारे पेपर्स भी मिल जाएंगे। एक जो हमारी सीरीज चल रही थी जिसमें सीजीएल 2023 टीयर 1 के सारे के सारे सॉल्यूशंस मैं करा रहा था, इसमें थोड़ा सा डिले हो गया क्योंकि सिलेक्शन पोस्ट का नोटिस आ गया था, एसएससी में नई वेबसाइट लॉन्च कर दी, तो इस दौरान काफ़ी सारी चीज़ें हो गई, तो उन पर ध्यान देना ज़्यादा जरूरी था। बाकी कल से डेली बेसिस पे आपको video जिसमें दोबारा स्टार्ट हो जाएंगी मैथ्स की चैप्टर वाइज प्रैक्टिस सेशंस में, ठीक है। सिलेक्शन पोस्ट एग्जामिनेशन इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा नहीं है, लिमिटेड वैकेंसीज है और आप जिन पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे वो भी लिमिटेड ही होंगी, लेकिन वीडियोज इसलिए बनाई जा रही है क्योंकि प्रोसेस कॉम्प्लेक्स है जिसे आपके लिए सिंप्लीफाई कर दिया जाए, ठीक है। नई वेबसाइट आई है, नए रजिस्ट्रेशन, बाकी बहुत सारी चीज़ें नहीं है, तो वो चीज़ आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। मेरा कुछ टाइम जाएगा लेकिन आप लोगों के लिए आगे तक की दिक्कत खत्म हो जाएगी। इसलिए मैं सारा का सारा काम दो तीन दिन मैंने इस पर स्पेशली लगा के आपको क्लियर कर रहा हूँ। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अगर नहीं सब्सक्राइब किया तो आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा ही होगा इससे, ठीक है। आपका ही फायदा है चैनल सब्सक्राइब करने में, सब्सक्राइब करने में कोई पेमेंट नहीं लग रही। एसएससी की जो नई वेबसाइट है इसके अंदर आप देखेंगे यहाँ पे सिलेक्शन पोस्ट का नोटिफिकेशन है जिसकी पीडीएफ भी आपको दे दी गई है। अब प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। अगर आप नए हैं और आपने अभी तक एसएससी का कोई फॉर्म नहीं भरा या नई वेबसाइट पर अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करा तो पूरा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा, रजिस्ट्रेशन से लेके फॉर्म भरने तक का, live photograph कैसे कैप्चर करनी है और उसके बाद ठीक है आगे आपको एप्लीकेशन जो आपने अप्लाई कर दिया जिस पर्टिकुलर पोस्ट के लिए उसका ना एप्लीकेशन का प्रिंट आउट भी आपको अपने पास रखना है, जिससे कि जब आगे टीयर वन के बाद जरूरत पड़ेगी तो आपको दिक्कत ना हो, तो वो भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपने एसएससी की वेबसाइट खोली, उसमें यहाँ पे लॉगिन और रजिस्टर टॉप मोस्ट कॉर्नर में दिखेगा, इस पर क्लिक करना है आपको, ठीक है। तो आप ध्यान रखिएगा जहाँ पे ये रेड सर्कल है मतलब उस पर हमें क्लिक करना है, रेड स्क्वायर है सॉरी, ठीक है। उसके बाद क्योंकि अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे, रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं तो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड से आप लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल नया यूजर है तो मैं मान के चल रहा हूँ हम रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट डिटेल्स आएंगी इसके अंदर आपसे पर्सनल डिटेल्स मांगी जाएगी, तो यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर पे यस कर देना और यहाँ पे आधार कार्ड नंबर डाल देना। यहाँ पे सारी की सारी डिटेल्स आपकी वैलिडेट होंगी, वो वेरीफाई करेगा आधार नंबर एग्जिस्ट करता है या नहीं करता। उसके बाद सेम आधार नंबर आपको यहाँ पे डालना है। ऐसे ही ये वाला तो अपने आप हट जाएगा, अगर आपने आधार नंबर डाल दिया तो फिर इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद आपको अपना नाम डालना है, ठीक है। अगर आपने कभी नाम चेंज किया था तो वहाँ पे यस करना, नाम चेंज नहीं किया था तो यहाँ पे आपको नो करना है। उसके बाद देखो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ वाला पहले गलत दिखा रहा था, पहले जो फॉर्मेट जब इनिशियली लॉन्च हुई थी वेबसाइट तो यहाँ पे डेट मंथ ईयर आ रहा था और यहाँ पे नीचे जहाँ पे आपको डिटेल्स डालनी होती थी वहाँ पे मंथ डेट ईयर आ रहा था, लेकिन यहाँ पे अब सही हो गया है, date month year date month year, ठीक है। तो धीरे धीरे करेक्शन होती रहती है, इसलिए मैं कहता हूँ जब भी नई वेबसाइट लॉन्च हो या कुछ भी नया नोटिफिकेशन निकले तो थोड़ा दिन वेट कर लिया करो, चीजें अपने आप ही एसएससी सही करता रहता है, क्योंकि बच्चों की क्वेरी आएगी उन तक पहुंचेगी, वो सही कर देंगे, ठीक। तो ये चीज़ आप देखते रहिए, टेलीग्राम पे भी इस चीज़ के बारे में मैंने डाला था। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे मदर नेम हो गया आपका, फादर नेम हो गया, ये सारे की सारी चीज़ें डलेंगी। यहाँ पे आपको बोर्ड सेलेक्ट करना है कि कौन से बोर्ड से आपने करा था, सीबीएसई है तो सीबीएसई बोर्ड आएगा या ओल्ड एड, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप रोल नंबर डालेंगे किसका, टेंथ का, ठीक है। फिर आप ईयर ऑफ पासिंग डालेंगे टेंथ क्लास का। उसके बाद highest level of educational qualification, twelfth हो गई है तो ट्वेल्थ, अगर ग्रेजुएशन भी हो चुकी है तो यहाँ पे आप डालेंगे ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन हो चुकी है तो पोस्ट ग्रेजुएशन, वो आप अपने हिसाब से देख लेना, ठीक है। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है। मोबाइल नंबर जैसे ही आप डालोगे तो यहाँ पे सेंड ओटीपी का ऑप्शन आएगा। उसके बाद इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक ओटीपी का बॉक्स खुल जाएगा, वहां पे आपको ओटीपी डालना पड़ेगा और जैसे ही उस पर यहाँ पे फिर वैलिडेट का ऑप्शन आएगा, क्लिक करते ही वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा आरबी का हेल्प डेस्क नंबर है। और ऐसे ही अगर हम बात करें यहाँ पे आप ईमेल आईडी डालेंगे अपनी, फिर उसके बाद सेंड ओटीपी क्लिक करेंगे तो वैलिडेट का ऑप्शन आएगा यहाँ पे ओटीपी डालने के बाद, और उसे आप वेरीफाई कर लेंगे। ये चीज क्लियर। अब देखो यहाँ पे ना अपनी ईमेल जैसे है, क्योंकि दो मिनट का टाइमर मिलेगा आपको वहां पे, तो आप अपना फ़ोन साथ में रखना, जो भी फ़ोन नंबर आप यहाँ पे डाल रहे हैं, और जो ईमेल आईडी आप यहाँ पे डाल रहे हैं वो भी आप लॉगिन करके अपने पास रख लेना, जिससे कि एकदम ओटीपी आए तो आप डाल पाएंगे, क्योंकि दो मिनट का टाइमर यहाँ पे मिलेगा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। अच्छा, फिर यहाँ पे वेरीफाई वैलिडेटेड लिखा हुआ आ जाएगा। जब वेरीफाई हो जाएगा तो उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट करना है। कई बार मेरे साथ दिक्कत आ रही थी जब मैं लैपटॉप से ये फॉर्म को फिल कर रहा था, मतलब वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर रहा था, तो बार बार इस ये ना दिख नहीं रहा था साइड में, मुझे बस इतनी स्क्रीन विजिबल हो रही थी, मतलब पूरी की पूरी, ये वाला कहीं कोने में छुप रहा था। तो जूम इन जूम आउट करके आप देख लेना अगर आपके साथ भी ये इशू हो, वरना पूरी स्क्रीन को अगर आप मिनिमाइज कर दोगे, ठीक है, और चाहे पूरी स्क्रीन रखना लेकिन थोड़ा सा इतने पोर्शन में रख लेना, पूरी मैक्सिमाइज करके स्क्रीन नहीं रखोगे तो सारी चीजें आपको मेरे हिसाब से क्लियर दिखेंगी, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ, तो ये कोने में कई बार छुपक जाता है, तो थोड़ा देख लेना जूम इन जूम आउट करके ये ऑप्शन दिख रहा है नहीं दिख रहा आपको सेव एंड नेक्स्ट का। जैसे ये हुआ सबमिट कर दोगे, ठीक है, तो आपका यहाँ पे सक्सेस हो गया, पहला पार्ट क्लियर हो गया। अब आपको क्या मिल जाएगा, एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, ठीक है, और आपने जो रजिस्टर्ड फोन नंबर डाला है उस पर आपको एक मैसेज आ जाएगा जिसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और वन टाइम पासवर्ड मिलेगा आपको। तो यहाँ पे आप कंटिन्यू करेंगे, ठीक है, फोन पे इस तरीके का मैसेज आपको दिखेगा एसएससी की तरफ से, ठीक है, V V S S C S M S इससे आया था, हो सकता है आपको कहीं और से मैसेज मिले। तो रजिस्ट्रेशन और वन टाइम पासवर्ड आपको मिलेगा। उसके बाद वही रजिस्ट्रेशन और वन टाइम पासवर्ड आप वहां पे डालेंगे और साइन इन करेंगे। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा आपका ओल्ड पासवर्ड जो वन टाइम पासवर्ड था, उसके बाद आपको एक नया पासवर्ड क्रिएट करना है। किस तरीके से, जैसे मैंने आपको बताया था, ये सारी इंस्ट्रक्शंस दे रखी हैं। तो आप एक इस तरीके का, मान लो आपका नाम राम है, तो आप ही कुछ इस तरीके का पासवर्ड रखते हैं, आर ए एम, आर को कैपिटल कर दिया, यहाँ पे एट द रेट लगा दिया, एक दो नंबर लिख दिया, वन टू लिख दिया। उसके बाद आप चाहें तो कुछ भी one two three four six eight कुछ भी ऐसा डाल दें। इस तरीके का पासवर्ड अगर आप क्रिएट करेंगे तो वो सबमिट हो जाएगा, सारी जो कंडीशन है वो यहाँ पे फुलफिल हो जाएंगी, ठीक है। पासवर्ड को कंफर्म करेंगे और आप फिर आगे बढ़ जाएंगे। उसके बाद दो तीन सिक्योरिटी क्वेश्चन अपनी मर्जी से डाल लेना, ये इसलिए इन्होंने दे रखे हैं कि अगर मान लो बाई चांस आप पासवर्ड भी भूल गए, फोन नंबर भी आपका चेंज हो गया, तो कैसे आप लॉगिन करोगे, तो उसके लिए सिक्योरिटी क्वेश्चन है, उसका आंसर जो आपको पता होगा उससे भी आप बाद में पासवर्ड चेंज या लॉगिन कर पाएंगे, ठीक। और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। बाकी फ़ोन नंबर चेंज बिल्कुल भी मत होने देना अपना, जो यहाँ पे आप डाल रहे हो, ना ही ईमेल आईडी, बहुत इंपॉर्टेंट रहती है, आगे तक सिलेक्शन के प्रोसेस में काम आएंगी, ठीक है। यहाँ पे आपका ये वाला पार्ट भी कंफर्म हो चुका है। अब इसके बाद जैसे ही आपने पासवर्ड चेंज कर दिया, अब आपको क्या करना पड़ेगा, एसएससी की पे आपका रजिस्ट्रेशन एक तरीके से हो चुका है। अब आपको यहाँ पे दोबारा से अपना जो नया पासवर्ड है वो डाल के लॉगिन करना है। तो रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे, जो आपने नया पासवर्ड क्रिएट करा ये कैप्चा यहाँ पे डालेंगे और उसके बाद आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद कुछ एडिशनल डिटेल्स आपसे मांगी जाएंगी, जैसे कि आपका हो गया यहाँ पे कैटेगरी कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है, U R, O B C, W S, S C, S T, कोई सी भी कैटेगरी जिससे बिलोंग करेंगे वो डाल सकते हैं। अब कुछ लोगों की क्वेरी ये आ रही थी, सर जैसे मान लो मैंने वन टाइम रजिस्ट्रेशन वाला प्रोसेस ही अभी एक तरीके से चल रहा है, तो यहाँ पे इस बार मान लो मैंने यू आर से फॉर्म भर दिया, अगली बार हो सकता है मैं ईडब्ल्यू एस सर्टिफिकेट बनवा लूँ और ईडब्ल्यू एस से फॉर्म भरना चाहूँ, तो उसके लिए आपको एडिट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा आगे जाके, मैं बताऊंगा अभी, ठीक है। तो ध्यान रखना, अभी आप जो भी जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हो फिलहाल वो कैटेगरी आप यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे नेशनैलिटी सिलेक्ट कर लेंगे अपनी, ठीक है। आपकी बॉडी पे कोई विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क है तो वो डाल देंगे यहाँ पे, जैसे मेरे यहाँ पे हल्का सा निशान है राइट आईब्रो पे, तो मैंने वो डाल दिया था। उसके बाद पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी, ठीक है, आपको कोई डिसेबिलिटी पीडब्ल्यूडी एस्पिरेंट आप हो या नहीं हो, अगर नहीं हो तो नो कर देंगे, यस हो गए तो यस करके उस हिसाब से अपनी डिटेल्स आप डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको कंप्लीट एड्रेस डालना है, फिर स्टेट, फिर डिस्ट्रिक्ट और फिर उसके बाद पिन कोड, ठीक है। तो एड्रेस अगर सेम ही जो आपका परमानेंट एड्रेस है वही आपका प्रेजेंट एड्रेस भी है तो यहाँ पे यस कर दोगे तो ऑटो फिल हो जाएगा, अदरवाइज आपको मैनुअली फिल करना पड़ेगा अगर एड्रेस अलग अलग है, ठीक है। परमानेंट एड्रेस तो आपका वो हो सकता है जिसके आपने आधार कार्ड बनवा रखे हो या आपकी जहाँ पे पूरी फैमिली रहती हो, अगर आप कहीं बाहर आए हुए हो, ठीक है, तैयारी करने के लिए, तो आप वो प्रेजेंट एड्रेस में चाहे तो वो डाल दें, लेकिन परमानेंट आपका फिक्स रखिए जहाँ पे कोई ना कोई पर्सन हमेशा अवेलेबल होना चाहिए, अगर आपका एसएससी की तरफ से कोई डॉक्यूमेंट आया तो उसे रिसीव कर पाए, ठीक है। तो परमानेंट एड्रेस में वो एड्रेस आपका डलेगा। चलूँ आगे अब मैं, ठीक है। बाकी कुछ लोग बोल रहे थे कि उनका पिन कोड यहाँ पे शो नहीं कर रहा, अब वो ऐसे पता कर पाना कि कौन से पिन कोड पे नहीं शो कर रहा, वो थोड़ा मुश्किल है। एक त्रिपुरा था या शायद किसी बच्चे की मेरे पास क्वेरी आई थी, तो वो अभी मैं कंफर्म नहीं कर सकता, लेकिन जो मेरे घर का एड्रेस था वो मैंने पिन कोड डाला तो वहाँ पे आराम से हो गया। सेव एंड नेक्स्ट किया और यहाँ पे एडिशनल डिटेल्स भी सेव हो गई। और क्या हुआ फिर उसके बाद यहाँ पे पूछता है कि आई कि आप डिक्लेयर करते हो जो आपने डिटेल डाली वो सारी सही है नहीं है, आप I agree पे क्लिक कर दोगे और डन, आपका वन टाइम रजिस्ट्रेशन भी यहाँ पे क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। जैसे ही आपका वन टाइम रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होगा तो दोबारा आप चाहें तो एसएससी की वेबसाइट पर लॉगिन कर सकते हैं, मतलब जब भी आपको फॉर्म भरना हो तो आप लॉगिन करेंगे तो इस तरह का डैशबोर्ड दिख जाएगा, ठीक है। अभी तो फिलहाल अगर आप कंटिन्यूएशन में चल रहे हैं, रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको डायरेक्टली दिखेगा यहाँ पे ये डैशबोर्ड खुल जाएगा। एसएससी की वेबसाइट पर लॉगिन करने के बाद जो चीज आती है ये वो आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पे जो जो फॉर्म निकले हुए होंगे लाइव एग्जामिनेशन में आपको वो फॉर्म दिखेंगे। जैसे अभी सिलेक्शन पोस्ट फेज 12 का फॉर्म निकला हुआ है, ठीक है। अगर आपको इस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए अप्लाई करना है तो आप यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो हमें अप्लाई करना था तो हमने अप्लाई पे क्लिक किया। उसके बाद जैसे ही अप्लाई पे क्लिक करने से पहले, सॉरी, जब ये डैशबोर्ड खुलेगा तो उसमें आपकी कंप्लीट डिटेल्स भी आ रही होंगी, आपका नाम क्या है, आपके फादर का ना, नाम क्या है, रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है, मदर का नाम क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, ये मोटी मोटी सारी डिटेल्स आपको दिख रही है। बाई चांस आपको रजिस्ट्रेशन नंबर चेंज करना है, सपोज करो आप यूआर कैटेगरी के अभी हो, बाद में ईडब्ल्यूएस में कन्वर्ट हो गए तो ईडब्ल्यूएस से भरना अगला एग्जाम जो भी आएगा, तो आप यहाँ पे एडिट रजिस्ट्रेशन डिटेल्स का ऑप्शन है, यहाँ से आप अपनी रजिस्ट्रेशन डिटेल्स को एडिट भी कर सकते हो। ऑल्दो कैटेगरी वाला ऑप्शन अगर वन टाइम रजिस्ट्रेशन में ना डालते तो बेहतर रहता, लेकिन चलो डाल दिया तो डाल दिया, क्योंकि यूआर और ओबी ईडब्ल्यूएस का बार बार चेंज होता रहता है तो बच्चों को उसकी जरूरत पड़ती है।
आगे बढ़ते हैं, ये एडिट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन अवेलेबल है जिससे आप अपने रजिस्ट्रेशन को मॉडिफाई कर सकते हो। फॉर्म एक बार फिल कर दिया तो उसके बाद उस पर्टिकुलर जॉब के लिए आप अपना डिटेल्स चेंज नहीं कर पाएंगे, वो करेक्ट विंडो जो खुलेगी फॉर्म भरने के लास्ट डेट के बाद उसमें ही चेंज होगा। ये नॉर्मल बेसिक रजिस्ट्रेशन वाला पार्ट अगर आप चेंज करना चाहें तो यहाँ पे एडिट रजिस्ट्रेशन में चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पे सिलेक्शन पोस्ट एग्जामिनेशन में अप्लाई पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद कुछ इस तरह की डिटेल्स होंगी, उसके बाद फिल फॉर्म कर देंगे आप, कुछ नहीं करना आपको। आगे आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे आपसे पर्सनल डिटेल्स कुछ और मांगी जाएंगी, मतलब ये बेसिकली खुद से ही आ रही होंगी। मैक्सिमम डिटेल्स जो है, जो आपने वन टाइम रजिस्ट्रेशन में भरा था वो सारी की सारी डिटेल्स पहले से ही आ रही होंगी, आपको कुछ एडिशनल डिटेल्स डालनी पड़ेंगी, जैसे कि आप एक्स सर्विसमैन हो या नहीं हो, नहीं हो तो नो कर देना, एक्स सर्विसमैन हो तो यस कर देना, फिर सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। फिर हम आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पे सीधा वो पोस्ट के बारे में इंफॉर्मेशन आ गई जिसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। आप कहाँ रहते हैं, कौन से रीजन में रहते हैं, ये मैटर नहीं करता। जैसे मान लो मैं कहाँ का रहने वाला हूँ, मैं दिल्ली का रहने वाला हूँ, मैं यहाँ पे कोई भी रीजन, जिस रीजन की पोस्ट के लिए मुझे अप्लाई करना है मैं वो रीजन सेलेक्ट करूंगा। नॉर्दर्न रीजन की पोस्ट के लिए अप्लाई करना है तो नॉर्दर्न रीजन, वरना कोई दूसरा रीजन। जैसे कि अगर मैं बात करूं यहाँ पे देखो नॉर्थ वेस्टर्न रीजन मैंने यहाँ पे सेलेक्ट करा, मैं रहने वाला नॉर्दर्न रीजन का हूँ लेकिन मैंने रीजन सेलेक्ट करा नॉर्थ वेस्टर्न क्योंकि मुझे इस पर्टिकुलर पोस्ट के लिए अप्लाई करना था। पहले मैंने ये वाला रीजन सेलेक्ट करा, फिर ये पोस्ट सेलेक्ट करी, सिलेक्ट पोस्ट सेलेक्ट करते ही इसकी डिटेल्स आ जाएंगी कि पोस्ट का नाम क्या है, पोस्ट का लेवल क्या है, ठीक है। और उसके बाद मेरी ये जो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वो आ जाएगी अपने आप ही मेंशन होके, इसमें क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो भी लिखी हुई आ जाएगी, ठीक है। फिर आपसे पूछा जाएगा कि आप क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपके पास है या नहीं है, तो आप अगर है तो आप यस कर देंगे। उसके बाद एक्सपीरियंस इस पर्टिकुलर पोस्ट में मांगा गया है नहीं गया, अगर नहीं मांगा गया तो नोट एप्लीकेबल। अगर एक्सपीरियंस मांगा गया है और आपके पास होगा तभी आप फॉर्म फिल करेंगे तो आप यस कर देंगे, ठीक है। तो इस चीज का देख लेना एक बार एक्सपीरियंस वाला, बड़े ध्यान से कॉलम को फिल करना। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछता है कि कहाँ पे आप एग्जाम देना चाहते हैं। जैसे कि मैं दिल्ली का रहने वाला हूँ तो मैंने फर्स्ट प्रायोरिटी पे क्या डाला, दिल्ली डाला, ठीक है। उसके बाद फिर मैंने क्या करा, एनआर रीजन देहरादून डाला, और सेकंड जहां पे मैं एग्जाम दे सकता हूँ तीसरा रीजन डाल दिया। तीन डालने जनरली मैक्सिमम केसेस में बच्चों को फर्स्ट वाला जो रीजन होता है वो मिल जाता है टीयर वन एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो अपने वैसे तो थोड़ा बहुत चेंज होके आ ही सकता है इसमें, फिर भी मैंने आपको बताया कि प्रेफरेंस आप इस तरीके से अपनी डालेंगे और जो प्रेफरेंस आप पहले फॉर्म में डालेंगे वो लॉक हो जाएगी सिलेक्शन पोस्ट एग्जामिनेशन के लिए, क्योंकि इसमें मल्टीपल पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो पहली पोस्ट में जो आपने प्रेफरेंस डाल दी वो आपकी लॉक हो जाएगी। आगे की जब भी आप अलग पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो ये प्रेफरेंस आपकी सेम रहेगी। तो आप किसी भी रीजन का पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आप अपनी होम स्टेट वाली रीजन जहां पे आप एग्जाम देना चाहते हैं वो यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। उसके बाद दो तीन चीजें और पूछेगा, ठीक है, कि आप की कोई फिजिकल लिमिटेशन है या नहीं, या फिर आपको स्क्राइब की जरूरत है या नहीं, तो आप यहाँ पे नो कर देंगे।
ठीक है, मतलब अगर आप सही से लिख पा रहे हैं तो आप यहाँ पे नो कर देंगे, अगर आपको स्क्राइब की जरूरत है तो ही आप यस करेंगे, ध्यान रखना गलती मत करना यहाँ पे भी। और whether seeking age relaxation, age relaxation हम चाह रहे हो आप या नहीं चाह रहे, तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से यस या नो टिक करेंगे और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। ठीक है, एज रिलैक्सेशन किसे मिलता है, जैसे ओबीसी कैंडिडेट है उन्हें तीन साल का एज रिलैक्सेशन होता है, एससी एसटी कैटेगरी को पांच साल का एज रिलैक्सेशन होता है, उस तरीके से। ठीक है, अगर आपकी जो पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो ऑलरेडी एज जो उसका टाइम मतलब एज का जो स्टैंडर्ड दे रखा है उसमें आ रहा है तो आप नो कर देना। अगर आपको लगता है से कोई पर्टिकुलर पोस्ट अट्ठारह से तीस साल मांगा गई है और आपकी एज है थर्टी टू ईयर्स और आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको वहाँ पे एज रिलैक्सेशन की जरूरत पड़ेगी तो आप यस करना। अगर आपकी एज ट्वेंटी एट ईयर्स होती है ओबीसी कैटेगरी से तो आप नो कर देते। आई होप क्लियर हो गया ये भी। सेव एंड नेक्स्ट करके आप आगे बढ़ देंगे। अब देखो यहाँ पे मैंने जो इस पोस्ट को सेलेक्ट किया था इसमें क्या दिक्कत थी, इसमें जो मैंने पोस्ट सेलेक्ट करी मेरी एज इसकी रिक्वायर्ड जो एज थी उससे ज्यादा थी, तो अपने आप ही मैसेज पॉपअप हो गया कि you are not eligible due to maximum age. ठीक है, तो यहाँ पे फिर मैंने दूसरी पोस्ट को ट्राई किया, फिर मैंने एक और पोस्ट डाली, फिर अब मैंने थोड़ा लिस्ट में देख के किस पोस्ट के लिए एलिजिबल हूँ वो रैंडमली मैंने यहाँ पे पोस्ट सेलेक्ट करी और उसके बारे में सेम डिटेल्स सारी की सारी यहाँ पे अपलोड करी, फिर सेव एंड नेक्स्ट करा तो मेरा क्या हो गया, ये सबमिट हो गया। ठीक है, अब हमने क्या करा, इसके लिए अप्लाई कर दिया, बेसिक काम कवर हो गया, पोस्ट रिलेटेड डिटेल्स मैंने डाल दी। अब बारी है डॉक्यूमेंट अपलोड, मतलब डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की। अब इसमें क्या अपलोड करने हैं, आपको अभी सर्टिफिकेट वगैरह कोई अपलोड नहीं करना है। ठीक है, अभी आपको आधार कार्ड वगैरह भी कोई अपलोड नहीं करना है, वो तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की स्टेज में होता है। आपको क्या करना है अभी अपलोड, अपनी live photograph अपलोड करनी है और अपने सिग्नेचर अपलोड करने हैं। अब live photograph का आप ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे कैप्चर लाइव फोटो पे आप क्लिक करेंगे। अब ये सबसे मुश्किल काम है आज के टाइम में live photograph अपलोड करना। इन्होंने दे रखा है अगर आप live photograph अपलोड नहीं कर सकते तो ये वाली एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए और यहाँ पे अपलोड करिए, या जो भी है अपने डिवाइस से अगर live photograph अपलोड नहीं कर पा रहे तो। ये जो क्यूआर कोड था मैंने स्कैन करके देखा तो क्यूआर कोड तो चला नहीं, तो मुझे यहाँ पे live photograph अपने जो लैपटॉप से मैं फॉर्म भर रहा था उसी से मुझे ट्राई करनी पड़ी। ठीक है, इसमें बड़ी मेहनत लगी, पहली फोटो खींची कुछ इस तरीके से आई। अब देखो जब आप live photograph अपलोड करोगे तो आप ध्यान रखिएगा यहाँ पे जो ये सर्कल, ये रेक्टेंगल बना हुआ आएगा ना, इसके बीच में जो पोर्शन होगा वो पोर्शन आपका कैप्चर होगा। तो जैसे ये वाली फोटोग्राफ जब मैंने क्लिक करी तो इसमें जो चेहरा कैप्चर हुआ वो थोड़ा अजीब सा, मतलब इतना सा हुआ, तो ये मुझे अजीब सी लगी फोटो, फिर मैंने कैंसिल करी, फिर एक और ट्राई करी, फिर अजीब सी लगी, फिर कैंसिल करी, फिर ऐसे मल्टीपल टाइम्स ट्राई करा अलग अलग बैकग्राउंड के साथ कि किसमें सही लगे। आपको ध्यान रखना आपका बैकग्राउंड पीछे का क्या होना चाहिए, फोटोग्राफ का लाइट होना चाहिए, जिससे कि आपका चेहरा जो है पूरा क्लियर दिखे। जो ये रेक्टेंगल वाला बॉक्स दिखा रहा था मैं, इसमें आपका पूरा का पूरा क्या आना चाहिए, जो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा रेड से, इसके अंदर आपका पूरा का पूरा चेहरा यहाँ तक आना चाहिए, सेवेंटी परसेंट से ज्यादा चेहरे से कवर होना चाहिए। और आप कटे हुआ नहीं होना चाहिए कि बाल कट गए या कुछ हो गया, दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, हल्का सा भी फेस कट हो गया तो आपका रिजेक्ट हो सकता है फॉर्म, इस चीज का ध्यान रखना। पहले तो खुद से अपलोड करते थे जब फोटोग्राफ, तभी इतने बच्चों के जो एप्लीकेशन फॉर्म थे वो रिजेक्ट हो जाते थे एसएससी की तरफ से कि सही फोटो अपलोड नहीं हुई। और यहाँ पे तो पता नहीं कितनी ज़्यादा दिक्कतें आ सकती हैं, अभी कहना मुश्किल है कि ब्लर फोटोग्राफ हुई मान लो यहाँ पे डल गई, लेकिन जब एप्लीकेशन स्टेटस आया तो वहाँ पे रिजेक्ट कर दी जाए, या कुछ और चीज़ें हो, किसने कैप पहन के फोटो खींच ली या फिर चश्मा पहन के फोटो खींच ली तो उनकी भी रिजेक्ट हो जाएगी, या और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो बड़ा ध्यान रखना है यहाँ पे फोटो खींचते टाइम, ठीक है। अपने साथ अगर कोई बंदा आपके साथ अवेलेबल हो तो उसे रख लेना। जैसे अगर आप फ़ोन से पूरा एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हो तो किसी दूसरे बंदे को फ़ोन पकड़ा देना, और जिससे कि आप कैमरे के सामने देख के अपनी फ़ोटो क्लिक कर सको, ठीक है। तो इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। वेबकैम में भी अगर किसी और बंदे की हेल्प मिल जाए तो अच्छा है, वरना खुद से आपको लैपटॉप लेके इधर उधर घूमना पड़ेगा, प्लेन बैकग्राउंड देखना पड़ेगा, लैपटॉप को हाथ में ऐसे रख के फिर क्लिक करनी पड़ेगी, तो थोड़ा सा मुश्किल काम है, ठीक है। <laughs> बहुत ट्राई करा तब जाके एक फ़ोटो फाइनली हुई। अब वो भी बिल्कुल परफेक्ट तो नहीं है, लेकिन फिलहाल मैंने इससे काम चला लिया। मैंने कहा चलो अब जैसी हो गई ठीक है, ठीक है। <laughs> तो आप लोग थोड़ा ध्यान रख लेना, आपके दोनों कान ढंग से दिख जाए, ठीक है, चेहरा पूरा क्लियर हो जाए, आप जो है कैमरे की तरफ देख रहे हो, ठीक है, ये सारी चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे। लेकिन फोटो यहाँ से आपकी कैप्चर हो गई। उसके बाद आपको क्या करना है, सिग्नेचर अपने अपलोड करने पड़ेंगे, ठीक है। सिग्नेचर की डायमेंशन मैंने आपको पहले भी बताई थी, कैसे बनाना है वो भी बता बता रखा था। अगर आपने पहले फॉर्म भरा था तो सेम आपको यूज कर सकते हो signature. Width four centimetre, height two centimetre, और आपका जो है कोशिश करना बैकग्राउंड वाइट ही होना चाहिए सिग्नेचर करते टाइम, और जो सिग्नेचर हो आपका वो ब्लैक पेन से हो तो सबसे बेस्ट रहेगा। और ये 10 केबी से 20 केबी के बीच की फोटो होनी चाहिए, ठीक है। ये सिग्नेचर आप यहाँ पे अपलोड करेंगे, सिग्नेचर यहाँ पे आपको छोटा सा साइड में दिख जाएगा, और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे आप, तो आपका क्या हो गया, फोटो और सिग्नेचर अपलोडेड सक्सेसफुली, ये मैसेज आपको दिख जाएगा। अभी आपका फॉर्म फिल ही हो रहा है। इसके बाद प्रीव्यू फॉर्म का ऑप्शन आएगा, जिसमें आपको सारी की सारी अब तक जितनी भी डिटेल्स डाली आपने सारी की सारी आपको डिटेल्स दिखेगी, वहां से आप चाहें तो डबल वेरीफाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे फिर से आपको सेव एंड नेक्स्ट करना पड़ेगा प्रीव्यू एप्लीकेशन में, और यहाँ पे उसके बाद I agree पे क्लिक करके आप सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे, तो आपका क्या होगा, एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। कंटेंट्स वेरीफाई नहीं हुए, कंटेंट्स नॉट वेरीफाइड का मतलब यह है कि एसएससी ने आपने जो डाला मान लिया, अभी उसकी चीजें सारी की सारी वेरीफाई नहीं हुई है कि जो आपने आधार कार्ड नंबर डाला क्या वो एग्जैक्टली आपका ही है या नहीं है, क्योंकि आपने कोई अपलोड आधार कार्ड अपलोड तो अपना करा नहीं है अभी तक, या जो भी फोटो आपने डाली है, मान लो आपने नाम तो शुभम जैन लिख दिया, फोटो आपने किसी मेरी जगह किसी और की लग गई वहां पे, किसी और ने शुभम जैन नाम से फॉर्म भर दिया, राइट। तो ये सारी किसी चीज सारी चीजें वेरीफाई नहीं है, ये तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन टीयर वन के बाद होगा जब जाके चीजें थोड़ी वेरीफाई होंगी, जो ऑनलाइन आपको स्क्रूटिनी करी जाएगी डॉक्यूमेंट्स की। तो इससे घबराना मत, contents not verified. Contents not verified का मतलब है कि आपने अपलोड कर दिया लेकिन एसएससी अभी बाद में वेरीफाई करेगा। एडमिट कार्ड स्टेटस आने से पहले फोटोग्राफ्स वगैरह अच्छे तरीके से वेरीफाई की जाएंगी, और जिनको दिक्कत आई तो हो सकता है कुछ लोगों के फॉर्म्स रिजेक्ट भी किए जाएं। क्लियर हो गया ये चीज, तो इसे इग्नोर करके चलना, कंटेंट्स नॉट वेरीफाइड। बस ये देखिए कि एप्लीकेशन आपकी हो गई सबमिट, अब हो गई पेमेंट पेंडिंग, क्योंकि पेमेंट नहीं करी है तो आपने मेक पेमेंट पे क्लिक करना है।
आप मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो एप्लीकेशन की फीस सौ रुपये है, कुछ लोगों के लिए फॉर्म फ्री भी है तो उनके लिए जीरो आएगी, ठीक है। पे पे आप क्लिक करेंगे, फॉर्म की फीस पे कर देंगे। सुबह का टाइम था, कोई सर्वर इशू नहीं आया, आराम से फॉर्म की फीस भी पे हो गई। और उसके बाद ट्रांजेक्शन की रिसिप्ट भी मुझे दिख गई, ये मैंने प्रिंट भी करा ली। उसके बाद मतलब प्रिंट इन द सेंस अपने पास पीडीएफ फॉर्म में, स्क्रीनशॉट फॉर्म में रख ली। उसके बाद आप जैसे मेन डैशबोर्ड पर आ जाएंगे पेमेंट होने के बाद, तो माई एप्लीकेशंस पे, यहाँ पे लाइव एग्जाम्स में तो आता है एसएससी जो भी एग्जामिनेशन चल रहा है, लाइव एग्जाम्स में ये आपके एग्जाम के बारे में, आप अलग पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें तो यहाँ पे क्लिक करके दूसरी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सिलेक्शन पोस्ट की। और अगर आपको देखना है जो सी पोस्ट के लिए आपने अप्लाई करा है वो कैसे देखेंगे, तो आप माई एप्लीकेशन पे क्लिक करिएगा, उसके अंदर आपको जो आपने फॉर्म भर दिया है उसकी डिटेल्स दिख जाएंगी। यहाँ पे आएगा प्रिंट का ऑप्शन, इस प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक करिएगा तो आपने जो फॉर्म फिल करा है पूरा का पूरा आपका एप्लीकेशन यहाँ पे आपको दिख जाएगी। इसमें जो क्यूआर कोड आ रहा है यहाँ पे तो सही दिख रहा है, लेकिन जब मैंने प्रिंट निकाला थोड़ा अजीब सा आ रहा था। वो लोग आप वेरीफाई एक बार सही तरीके से कर लेना, हो सकता है मैक की वजह से, मेरा मैक है तो उसमें सिस्टम में थोड़ा लगा रहा हो या सेटिंग थोड़ी चेंज हो, तो ये ऐसा दिखेगा। और आप कंट्रोल पी कमांड देके इसे सेव एज पीडीएफ कर लेना। मैंने सेव एज पीडीएफ करी थी तो कुछ तरीके से आया था, लेकिन हो सकता है कि ये मेरे पीसी का इशू हो या कुछ सेटिंग्स में दिक्कत हो, आप देख लेना। क्यूआर कोड आपका यहाँ पे आ रहा होगा, यहाँ पे फोटो और बाकी सारी डिटेल्स। ये पीडीएफ अपने पास सेव करके रख लेना, क्योंकि फ्यूचर में टीयर वन एग्जामिनेशन के बाद ये एप्लीकेशन जिस जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, अगर आपकी कट ऑफ क्लियर होगी, डॉक्यूमेंट जब स्क्रूटनी के लिए जाएंगे तो ये पीडीएफ आपको अपलोड करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये पीडीएफ सेव करके रखिए, आपके पास सारी डिटेल्स भी होंगी इसके अंदर, तो आगे आपको दिक्कत भी नहीं आएगी। उसके बाद आपने मान लो किसी और पोस्ट के लिए अप्लाई करना है तो फिर से आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे, ठीक है। फिर से आपकी जो पर्सनल डिटेल्स वगैरह ये सारी की सारी चीजें शेयर यहाँ पे अवेलेबल होंगी। आपने पोस्ट कोड सेलेक्ट करा, उसके लिए सारी की सारी डिटेल्स फिल करी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो अच्छी चीज क्या है, बार बार आपको live photograph अपनी नहीं लेनी, ठीक है। एक बार मैंने फोटो ले ली, सिग्नेचर अपलोड कर दिया, वो ऑलरेडी यहाँ पे इनके पास डेटाबेस में अवेलेबल है, यही आगे यूज हो जाएंगे। अब ये सिलेक्शन पोस्ट एग्जामिनेशन की जितनी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करोगे, बार बार फोटो आपको खींचने की जरूरत नहीं है। क्लियर हो गया ये चीज। हो सकता है आगे जैसे मान लो cpo का नोटिफिकेशन आया, किसी और एग्जाम का एसएससी का नोटिफिकेशन निकलेगा, तो उस टाइम पे दोबारा आपको live photograph देनी पड़ेगी अपनी, ठीक है। लेकिन फिलहाल शायद सिलेक्शन पोस्ट के लिए ये चल जाएगा। हो सकता है एसएससी ऐसा करे कि ये वाली फोटोग्राफ और सिग्नेचर तीन महीने तक फोटोग्राफ वैलिड मानी जाती है, तो जो अभी आपकी live photograph ली, तीन महीने तक जितने भी रिक्रूटमेंट्स हो उनके अंदर ये वाली फोटोग्राफ चला ले। ये एक बस प्रोबेबल केस बता रहा हूं मैं, बाकी हो सकता है कि अगला एग्जाम आप cpo भरो तो दोबारा से आपको लाइव फोटो लेनी पड़े, लेकिन फिलहाल सिलेक्शन पोस्ट की एक पोस्ट के लिए अप्लाई कर दिया, उसमें फोटो खींच ली, उसके बाद बार बार फोटो खींचने की जरूरत नहीं है, सेम फोटोग्राफ आपकी चल जाएगी। ऑल्दो ये ऑप्शन शायद देते तो हैं, I am not sure option था या नहीं था, नहीं आ रहा यहाँ पे कैप्चर फोटो का ऑप्शन ना, तो ये चल जाएगी ये वाली। अगर ऑप्शन आता तो शायद दोबारा भी खींच जाती, तो यहाँ पे अभी हमेशा क्या हुआ, अब दोबारा से मैंने एक और पोस्ट के लिए अप्लाई कर दिया जो कुछ ही सेकंड्स का काम है, और उसके बाद यहाँ पे ये क्या हो गया, सबमिट हो गया। अब मैंने इसकी पेमेंट नहीं करी क्योंकि मुझे तो एग्जाम देने जाना नहीं है, तो इसलिए बेसिकली बस वो पहले वाली तो चेक करने के लिए सब कुछ पेमेंट गेटवे वगैरह सब सही चल रहा है नहीं चल रहा, इसके लिए करी थी। तो मैंने यहाँ पे एप्लीकेशन सबमिट हो गई और खत्म। फिर मैंने यहाँ पे पेमेंट की जगह मैं गो टू डैशबोर्ड पे मैंने क्लिक करा, डैशबोर्ड पर आया तो माई एप्लीकेशन में अब क्या हो गया, क्योंकि एक से ज्यादा एप्लीकेशन है, अगर एक ही एप्लीकेशन होती तो सारी डिटेल्स मतलब वहां पे सिंगल एप्लीकेशन वाला आ जाता प्रिंट का ऑप्शन। एक से ज्यादा एप्लीकेशन आपकी हो चुके हैं तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन एप्लीकेशन डिटेल्स का। अब इस पे क्लिक करिएगा, एप्लीकेशन डिटेल्स पे क्लिक करके कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। तो इसे देख के घबराना नहीं है। सिलेक्ट ईयर पे सिलेक्ट पे क्लिक करेंगे तो 2024 का आपको ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करते ही आपको दोनों जो पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया था वो दिख जाएंगे। ठीक है, इस पे आप क्लिक करेंगे डबल, दोनों पोस्ट पे एक एक करके क्लिक करिए तो ये ओपन हो जाएगा। जैसे ये एक एप्लीकेशन है, इसकी मैंने पेमेंट नहीं करी है तो वो यहाँ पे दिखा देगा पेमेंट पेंडिंग एप्लीकेशन सबमिटेड। दूसरी है जिसकी मैंने पेमेंट भी कर दी थी तो एप्लीकेशन कंप्लीटेड, अगर पेमेंट भी हो गई है तो एप्लीकेशन कंप्लीटेड आएगा, अगर पेमेंट नहीं हुई तो एप्लीकेशन खाली सबमिटेड दिखाएगा। ठीक है, और फिर कंटेंट्स नॉट वेरीफाइड तो है ही कि कंटेंट तो वेरीफाई नहीं हुए, और अगर पेमेंट नहीं हुई तो पेमेंट पेंडिंग। तो this is the complete process. आप पेमेंट चाहे तो बाद में भी कर सकते हैं, लेकिन बेटर ये है कि रात को जब आप फॉर्म भरे सारी चीजें अगर स्मूथली चल रही है सर्वर वगैरह तो पेमेंट करके आप निपटाओ। किसी बच्चे की अगर पेमेंट रुक जाती है, बाई चांस पेमेंट फेल हो जाती है या कुछ हो जाता है, तो कई बार ये क्या दिखाता है, पेमेंट पेंडिंग का ऑप्शन दिखाता रहता है, आप पेमेंट करने जाओगे तो दिक्कत करेगा। तो उस टाइम पे आप क्या करें, 2 से 3 दिन रुक जाए, उसके बाद दोबारा ट्राई करेंगे तो आपकी पेमेंट हो जाएगी। ठीक है, कुछ लोगों की क्या होता है, कई बार ऐसा भी होता है कि पेमेंट कट गई है आपके अकाउंट से लेकिन एसएससी तक नहीं पहुंची, तो उस केस में 2-3 दिन तक प्रोसेसिंग दिखाता रहता है पेमेंट प्रोसेसिंग करके, तो उसमें भी घबराना नहीं है। 48 आवर्स के बाद आप एक बार दोबारा ट्राई करेंगे तो हो सकता है आपकी पेमेंट क्लियर हो चुकी हो, या फिर आपको दोबारा पेमेंट करने को कहे तो आप दोबारा कर सकते हैं। ठीक, तो यही सारी की सारी चीज़ें थी। आई होप सब कुछ समझ में आ गया आपको अच्छे तरीके से। ठीक है, आज सुबह उठ के video बनाई। बाकी चैनल से जुड़े रहिए, सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन एसएससी एग्जाम से रिलेटेड जो भी होती है आपको मिलती रहती है, जो कोई इंपॉर्टेंट जॉब अपडेट होते हैं वो भी सारे मिल जाते हैं। आपके लिए फ्री प्लेलिस्ट अवेलेबल है, मैथ्स का क्रैश कोर्स की प्लेलिस्ट अवेलेबल है। अगर आपके बेसिक्स ठीक ठाक है मैथ्स के, थोड़ा बहुत बेसिक आपको पता है, तो आप इस प्लेलिस्ट को यूज करके सिलेक्शन पोस्ट की अच्छी खासी तैयारी कर सकते हैं अपनी। ठीक है, इसमें लिमिटेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस, सारे क्वेश्चंस रेलिवेंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको मिल जाएंगे, तो कम टाइम में तैयारी करनी है तो ये प्लेलिस्ट आपके लिए मैथ्स की बेस्ट रहेगी। ठीक है, और उसके अलावा अगर हम बात करें इंग्लिश के भी, टॉप 120 ग्रामर रूल्स सर ने इसमें करा रखे हैं 3 वीडियो के अंदर। ये video ग्रामर के लिए आप देख सकते हैं, बाकी प्रैक्टिस सेशंस देख सकते हैं। जीके के crash courses, physics, chemistry, biology, polity, economics, इनके क्रैश कोर्स भी अवेलेबल हैं जो आप देख सकते हैं। अगर टाइम कम है तो क्रैश कोर्सेज की मदद आपको लेनी पड़ेगी एग्जाम की तैयारी करने के लिए। अगर आप पूरी तैयारी बिल्कुल डिटेल में करना चाहते हैं तो RBE एप्लीकेशन पे कंप्लीट कोर्सेज अवेलेबल है, जिससे आप पूरी तैयारी कर सकते हैं। बिल्कुल बिगनर लेवल का बच्चा अच्छे हाई लेवल की तैयारी RBE एप्लीकेशन से कर सकता है। टेलीग्राम चैनल पे आपको सारे एग्जाम्स के एसएससी के और डी के पीडीएफ्स वगैरह मिल जाएंगी, तो वहां से प्रैक्टिस कर सकते हैं। RBE की वेबसाइट पे आप सारे test free of cost previous year के दे सकते हैं।
Selection post के इसमें अभी अपलोड हो जाएंगे। और कंप्लीट तैयारी के लिए मैंने बताया ऑफिसर बैच है, जिसके अंदर मैथ्स, इंग्लिश, जीके, रीजनिंग तो कवर्ड है ही। हिंदी सब्जेक्ट की क्लासेस भी ऐड हो गई हैं, जो स्टेनो को देना चाहें उनके लिए स्टेनोग्राफी की क्लासेस भी अपलोड हो गई हैं। डेली टारगेट्स ग्रुप अवेलेबल होते हैं, जिससे कि आप डेली बेसिस पे एक टारगेट बेस्ड अपनी तैयारी कर पाएँ। क्लासेस हम रिकॉर्डेड फॉर्म में रखते हैं, जिससे कि आपका टाइम बिल्कुल भी वेस्ट ना हो, कम से कम टाइम पे आप मैक्सिमम आउटपुट निकाल पाएँ। हर क्लास की पीडीएफ प्रोवाइड करी जाती है, जिससे कि आप अपना टाइम सेव कर सकें। जहाँ जरूरत है वहीं पे नोट्स बनाए, हर जगह हर चीज़ को लिखने की जरूरत भी नहीं होती, ठीक है। तो वो आप देख सकते हैं। इंडिविजुअल कोर्सेज के लिए आप आरबी एप्लीकेशन से ट्राई कर सकते हैं। तो इस video में सिर्फ इतना ही। बाकी आप लोगों को अगर video सही लगी हो, आपको लोगों को रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन आपके तक पहुंच गई, अब आप फ्री माइंड से फॉर्म भर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो आप इस video को बाकी अपने फ्रेंड्स जो एसएससी एग्जाम देने वाले हैं, जिनको रजिस्टर करना है, उनसे शेयर कर सकते हैं, जिससे कि उन्हें भी कोई दिक्कत ना आए, ठीक है। और आपकी कोई क्वेरी है फॉर्म भरने में, आपको कोई दिक्कत आ रही है, कुछ भी इशू है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर हम रिजोल्व कर पाए तो जरूर कमेंट को पढ़ के उसका सोल्यूशन आपको साथ के साथ लिखेंगे। अगर मुझे लगा जरूरत video बनाने की जरूरत है तो मैं video भी क्रिएट करूंगा उस चीज़ से रिलेटेड, ठीक है। और कुछ चीज़ें ऐसी भी हो सकती हैं जिसका जवाब मेरे पास भी ना हो, तो हो सकता है वो कमेंट खाली रह जाए या बाकी लोग जिन्हें उसका रिप्लाई पता हो तो वो रिप्लाई कर दें, ठीक है। So bye bye everyone, take care, have a nice day and जय हिंद।